तेलंग मश्वामी 15 सल के अवस्था में असमसां घाट पकरने उनका भाई उपिल था बहुत जानिमानित कमिल का उजाकर असमसां से लाता था अगे इसा मत करो तुम्हारा मां भी आए बाप भी हमी है लोग क्या कहेंगे हम यह के जमिंदार हैं धनी है राजपरिवार हैं और तुम हमारा एक मात्र छोटा भाई है तुम्हारे मां बाप मर गया और यहां हमारी अच्छी प्रैक्टिस भी है किसी कमी नहीं है तुमको जो इक्षा हो पढ़ हो लिख हो सब हम सुगधा देंगे नोकर चाकर सब करते हैं तुम है तो बाबा मांग रहा है मांग नहीं हरा तो सोच रहा है कि हम राजा है यह हमारे लोग जागीर है जागीर में वह टैक्स मांगता है और इसको कहता है दुसरा हम राज परिवार के हैं दूसरा हम यहां सबसे बड़े ओखील है उसकी आधा हिस्दार हो तु भीक मत मांगना तब एक नोकर तुम रहें हैं प्रमाने तुम्हारे सांत रहेगा कुरहें गटीक नगार मखाने लगार जलते हुए लास को देखते का गच्छा बहुत लोग परचितलों को देखता का बड़ा अहंकार था बाबा कंगे किरिम से नकली रूप सजाया था और अहंकार से बहुत बड़ा था तुम भी धुधू कर जल रहा है हाड जड़े जस लाकड़ी केस जड़े जस घास और बहुत तिब्रता होने लगी जब दस साल बीता पचीश साल का हो गया नजवान तब भगवान संकर प्रगट हो गए धारे रखना होता है भगवान संकर प्रगट हुए पुछे कि बर मांगो कहा कि बर क्या मांगे भगवान हमको मुक्ती प्रदान करो कहा कि मुक्ती मेरे हाथ में है तब मुक्ति मैं नहीं देता, मुक्ति तो गुरु के हाथ में है, तु तो गुरु के नहीं अभी तक किया, देखो, जिस संकर जी को तुम लोगाते हो, संकर जी ने कहा कि मुक्ति तो गुरु के हाथ में है, गुरु देता है, कहा कि आप से बड़ा गुरु कौन मिलेगा, कहा आग यह स्रिष्टी का नियम नहीं है बक्वास मत करो that is not law of nature मैं भी जब जनम लेता हूं तो गुरुगिरी जानता हूं मैं शंक्राचाज गुरुप में गया था क्या गुरुगिरी नहीं गया मैं गुरु नहीं किया मैं स्रिष्टी के संचालान के लिए बेद बनाया हूं और वह बेद में हमने नियम दिया है उस नियम के नुशा चलना होगा मेरे ही मंदिर में तुम नहीं सुनाया कागदेव बैठ करके ओम नमाशिवाया कर रहा था और गुरु आया तो खड़ा नहीं हुआ गुरु को तो क एक हजार बरस एक हजार जनम सरप रहो रमायन में नहीं सुनता है कि जब उसके गुरु जी ने प्रार्थना किया जो आया है रमायन में जब बहुत बंदना किया हम कि आपको अंतर नहीं पढ़ रहा है लिगी मेरे शिष्टी का अंतर पढ़ जायागा मैं स्वेम जो हूँ एफ आयार लेता हूँ कलेक्ट करता हूँ मैं स्वेम जो है जैजमेंट भी करता हूँ और दंड भी देता हूँ दंटा धिकारी भी हूँ इसको दंड दे दिया अतुरत गुरु का अपमान कर रहा है कहा कि अरे भगवान छोड़ छमा किजिए चमा सोवती उस बुजंग मे जिसके पास गराल हो कहा कि चमा पहुए अप नहीं होगा मिध्या नजाः है अपर गुरु के पर्ति हो अए और गुरु कर रूप में मैं ही निवास करता हूँ बगवान कृष्न है अर्जुन से एर्जुन ठीक ठीक जो गुरु होता है इसके मैं में ही निवास करता हूँ गुरु करूप है। भगवान संकर भी करते हैं मैं ही निवास कर रहा हूं। तब बहुत प्रार्थान पर कहें कि चलो एक हजार जनम ते यह लेगा सर्प का जनम लेकिन मरत जनम दुसरा दुख हुई जनम लेते और मरते बड़ा दुख होता है इसे दुख नहीं होगा वह जो है इमली के खोड़ना में रहेगा ही फटा-फट मरते जाएगा और उस वह ह भक्ति पाएगा तब यह कागदेव होकर कहलाएगा